Menopause के बाद और perimenopause के दौरान लेडीज़ की बॉडी में बहुत सारे शारीरिक और इमोशनल चेंजेस आ रहे होते हैं और जाहिर है इसके साथ उनके दिमाग में बहुत सारे प्रश्न होते हैं। मेरी 35 साल के गायनी प्रैक्टिस में लेडीज़ ने जो सबसे कॉमनली menopause और perimenopause को लेकर सवाल पूछे हैं वो मैं आज के इस वीडियो में डिस्कस करने लगी हूँ। पहला सवाल, मेरी उम्र 50 साल की है, अभी तक मेरे Periods बिल्कुल ठीक आते थे, पर पिछले 20 दिन से बहुत heavy periods आ रहे हैं, बड़े बड़े क्लॉट्स जा रहे हैं, तो ये तो menopause के कारण है ना। इतने heavy periods अगर आ रहे हैं तो आपको गायनी चेकअप करानी चाहिए, क्योंकि आपको फाइब्रॉइड्स, एडिनोमायोसिस, यूट्रस की लाइनिंग थिक होना और इवन कैंसर जैसी बीमारियां इस एज में हो सकती हैं। दूसरा सवाल, मेरी एज 55 इयर्स है, 3 महीने से पीरियड नहीं आया, तो मैं मीनोपॉजल हो गई ना? जी नहीं, menopause बाय डेफिनेशन तब होता है जब आपका इस उम्र पे पूरे एक साल तक पीरियड ना आए। अगर केवल 3 महीने हुए हैं तो बहुत लाइकलीहुड है कि आपका फिर से पीरियड शुरू हो जाए और इरेगुलर कुछ समय रहे और फिर एंड में जाके खत्म हो। तीसरा सवाल, क्या मेरा हार्ट अटैक का रिस्क बढ़ जाता है menopause के बाद? ईस्ट्रोजन हार्मोन्स कार्डियो प्रोटेक्टिव होते हैं, इसलिए menopause के बाद जैसे जैसे हमारी ईस्ट्रोजन्स की मात्रा कम होती है, हमारा heart disease का रिस्क ज्यादा होता है। इसको प्रिवेंट करने के लिए आपको अपना बीएमआई यानी कि वेट फॉर हाइट उचित करके रखना चाहिए। अगर आप मोटे हैं तो डाइट एंड एक्सरसाइज के साथ पतले होइए। दूसरी चीज, आपको fatty food, junk food, trans fats कम खाने चाहिए और half an hour every day at least for 5 days a week यानी कि 150 मिनट्स अ वीक एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए। स्मोकिंग एक्टिव हो या पैसिव हो, दोनों तरीके से heart disease के लिए नुकसान करती है। मेरी मदर का menopause तो 38 पे ही आ गया था, तो क्या डॉक्टर मेरा menopause भी जल्दी आएगा? दैट्स राइट, अगर आपकी मदर एंड सिस्टर्स का जल्दी menopause आया है तो काफी चांसेस हैं कि आपका भी जल्दी आएगा। डॉक्टर, back pain बहुत रहता है मुझे और हड्डियों में दर्द रहता है, जैसे कि मेरे में एनर्जी ना रही हो, हर समय थकान रहती है, क्या इसका menopause से कोई संबंध है? जी हाँ, ईस्ट्रोजन्स आपके Bone स्ट्रेंथ बनाने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। जब ईस्ट्रोजन्स की कमी होती है तो आपके हड्डियों से कैल्शियम बाहर चली जाती है, जिस करके thin and fragile bones, weak bones हो जाती हैं, जिसे ऑस्टियोपीनिया और ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। इसीलिए कई बार लेट सेवेंटीज, एटीज में लेडीज के फ्रैक्चर्स छोटी मोटी चोट से हो जाते हैं।
तो आपको अपना Bone स्ट्रेंथ कैसे ठीक करना है? आपको धूप में बैठना चाहिए, आपको कैल्शियम रिच प्रोडक्ट्स जैसे कि ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स लेनी चाहिए, दूध, दही, पनीर, लस्सी, मट्ठा किसी भी फॉर्म में लीजिएगा, विटामिन डी एडिक्वेट करके रखिएगा और अल्कोहल और स्मोकिंग दोनों चीज़ें Bone हेल्थ के लिए नुकसानदायक है। Hot flashes क्या होते हैं? Hot flashes एक गर्मी की लहर होती है जो आपके chest, neck, face, head, upper half of the body में एकदम एक वेव ऑफ हीट होती है। आप बिल्कुल रेड हो सकते हैं, पसीना आ सकता है, उसके साथ किसी किसी की दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, किसी को तो थोड़ी डिजीनेस भी होती है और कुछ सेकंड रहते हैं, किसी को दिन में एक बार आते हैं और किसी को एक ही दिन में कई कई बार आती है। डॉक्टर, Hot flashes को प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है? अल्कोहल, कैफीन और स्मोकिंग इसके ट्रिगर्स होते हैं, इसलिए इन्हें अवॉइड करिए। Caffeine Coca Cola, chocolates, cocoa powder, tea और कॉफ़ी में होती है। बहुत ज़्यादा तनाव की सिचुएशंस भी इसे ट्रिगर कर सकते हैं, इसलिए मेडिटेशन, योगा, एक्सरसाइज भी इसमें हेल्प करती है। अगर आप बहुत ज़्यादा गर्मी के वातावरण में हैं तो भी Hot flashes ज़्यादा होती हैं, इसलिए वेल वेंटिलेटेड एरेटेड रूम में रहना चाहिए। स्पाइसी फूड अवॉइड करना चाहिए और अगर फिर भी आपको बहुत सारी Hot flashes हैं तो डॉक्टर से मिलके इसकी मेडिकेशन करनी चाहिए। डॉक्टर, मेरी सेक्सुअल एक्टिविटी में तो जान ही निकल जाती है, क्या इसका menopause से कोई ताल्लुक है? जी हाँ, आपके ईस्ट्रोजन्स आपके वेजाइनल म्यूकोसा को लुब्रिकेट करके रखते हैं। Menopause के बाद जब ईस्ट्रोजन्स कम होते हैं आपको एट्रोफिक वेजिनाइटिस हो सकती है, जिससे वो लेयर थिन और ड्राई हो जाती है, इसलिए आपको सेक्सुअल एक्टिविटी पेनफुल हो सकती है। मैं आशा करती हूँ कि इस वीडियो में मैंने आपके काफ़ी सारे menopause और perimenopause से रिलेटेड सवालों का जवाब दे दिया। कुछ और सवाल हम नेक्स्ट वीडियो में आंसर करेंगे। अगर आपको फिर भी कोई सवाल है menopause perimenopause से रिलेटेड तो नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए। And don't forget to press the subscribe button and press the bell icon. We shall see you soon with another video. Goodbye for now.